नमस्कार आप देख रहे हैं सकाइनेट टीव इंडिया आप सभी को सकाइनेट टीव इंडिया परिवार की ओर से दीपावली की हार्दिक सुपकामना है सनातन धर्म के सबसे बड़े पर्व दिवाली को पर्वो की माला कहा जाता है पांच दिनों तक चलने वाला यह पर्व केवल दिवाली और गोवर्धन पूजा तक ही सीमित नहीं रहता बलके महा पर्व छट पूजा तक चलता है इस दिन धन की देवी मालच्मी की पूजा अर्चना का विधान है विध्य विधान्त से माल अच्षमी की पूजा अर्चना करने से सभी मनुकामनाय पूर्ण होती है और धन धानी की कमी नहीं होती इस दिन दीपूत्सों का भी विशेश महत्तो है लोग अपने घर दफ्तर वा अन जगहों को दीपक से सजाते है मानेता है कि इससे नकारात्मक सक्तियां दूर होती है वह सकारात्मक उर्जा का प्रशार होता है पौराणिक कथाओ के अनुसार त्रेता युग में भगवान राम इस दिन लंकापति रावन का वद कर वह 14 वर्षों को बनवास पूरा करने के बाद अयोध्या वापस लोटे थे इस अवसर पर अयोध्या वासियों ने दीब जलाकर वह मिठाई बाटकर भगवान राम का स्वागत किया था वहीं दिवाली को लेकर एक और कथा काफी प्रचली थे कहा जाता है कि इस दिन भगवान स्री कृष्ण ने अत्याचारी नरकाशुर का वद किया था इस दिन से प्रतेक वर्ष कार्तिक मास के अमावस्या को दीपावली का पर मनाये जाता है एक बार फिर आप सभी को दीपावली की बहुत-बहुत सुपकामना है